नमस्कार दोस्तों सागत है आप सभी का YFM Security दोस्तों आज मैं क्यों ने वीडियो बना रहा हूं और काफी सवाल आपके आए जिसका जवाब मुझे ऐसा लगता है कि वीडियो में मुझे देना होगा तुसार जटाहजी का कहना है साथ में प्रनॉंसेशन सही तरह से ना कर प अब डर क्या होता कि सभी लोग जो है रात मलाइट ऑफ करके चले जाते हैं बट इनका प्रॉब्लम यह कि सिक्योर्टी कैमरा भी ज़रूरी है इसके रात मलाइट ऑन करके रखने होती है जिससे कि इनको डर लगता है कि सौट सर्किट ना हो जाए इस बात का इनको डर है त सही है तो आपने इलेक्ट्रेशन को यह सकते हैं कि रात में आप चाहते हैं कि पूरी जो सौप की जो है लाइट आफ हो जाए कहीं पी कोई कनेक्शन नहीं रहे बट एक कनेक्शन आपका ऑन रहे सिर्फ और सिर्फ आपका उस जगह पर जहां पर आपका डिव्यार लगा फायर अलाम्ड सिस्टम आते हैं कई सिस्टम आते हैं जो कि आपको जो है इन्फ़र्मेशन दे देगी कि हां यहां पर आग लगी है या आग जुआ यहां पर जल रहा है बट इससे पहले अगर आप यह वाइरे वाला सॉलेशन करते हैं तो आपको यह डर नहीं होगा रात म मेरे जवाब से आप संतुष्ट होंगे, फिर भी अगर कोई issues हो, तो मुझे mail कर दीजेगा, description, मेरा email idea, मैं कोशिस करूँगा, कि बहुतरीन answer आपके जरूरत की हिसाब से, मैं आपको दे सकूँ, संजा कुमार जी का कहना है, कि साम होती है, केमरे के light on off होने लगती है, इनका भी काफी लंबा comment है, मतलब इनका यही है, अब यह आपने क्या है, कि light on off होती है, साम होती ही, और मतलब कि रात होती है, यानि कि night vision, जब IR LED, जो infrared LED हैं, आपके camera के यह XIR हैं, जो भी है, smart LED हैं, तो वो जब on होता है, तो light on off होने लगती है, ऐसा तभी होता है, जब camera को सही power नहीं दिया गया हो, कम power दिया गया हो, अगर आपने जिस power supply को यूज कर रहे हैं, आप और extra उतने power supply को यूज की जब 10 ampere को कर रहे हैं, तो 10 ampere और आप यूज कर लिजे, यह power का issues है, दिन में power का issues ज़्यादा नहीं होती, क्योंकि infrared LED जो वर्क नहीं करता, तो आपको सही picture मिलती है, लेकिन रात में जब IR LED जो है, जब on होते हैं, तो उनको ज़्यादा power चाहिए होता है, उस camera को ज़्यादा power चाहिए होता है, उस समय यह problem आती है, on off, on off होने लगती है, यह समस्या है, खासकर power supply को लेक है, दूसरा करेक्टर बगर आप छोट मोटी चीजे हैं, वो आप check कर स सकते हैं, बट इसका सबसे बड़ा major issues जो है, यह power supply की कारणी होती है, जे जे जोज जी का कहना है, कि bullet camera को बीना DVR के हम TV में देख सकते हैं, जी हां देख सकते हैं, सारे process हैं, आप देख सकते हैं, क्यों नहीं देख सकते हैं, और आप IP camera को भी यह converter आता है, IP to AV converter, आप उसे अगर यूज करें तो IP camera को भी अपने TV में देख सकते हैं, बट रिकॉर्ड बगएर उसमें नहीं होगा, यह आपको ध्यान में रखना होगा, RVV BGM का कहना है कि Wi-Fi camera में land port का का काम एक तो उससे आप अगर आपको network connectivity से नहीं मिलती तो उससे आप router को connect कर सकते हैं, दूसरी कि अगर Wi-Fi connectivity आपके Wi-Fi NBR तक सही से नहीं आए, तो land wire के through आप connect कर सकते हैं, दूसरा firmware upgrade करने के लिए भी वो होता है, तो काफी चीज़ें हैं जो land wire से होती हैं, आपके wireless नहीं होती, इसलिए land port देना बहुत ज़रूरी हो जाता है Wi-Fi camera में, इसलिए land port उसमें दी जाती है, सच और फिर भी recording start नहीं हो, recording start नहीं हो, यानि कि आपके hardest में issues है, एक बार और आप जो DVR है, उसे आप open करके, जो connector लगे होते हैं, data जो power cable और data cable जो है आपके hardest और उस DVR में, उसे आप चेक कर लें, जो हो सकते हमापर भी issues हो, और दूसरा कि power supply का भी matter होता है, जो adapter आप यूज आपके DVR में, जो adapter है, अगर वो सही power नहीं दे रही है, काफी पुराना हो गया था, आप उसे change कर लें, उसके कारण भी है, समस्या देखने को मिलती है, कभी कभी, but recording हो जाती है, overwrite नहीं हो रही है, तो आपके hardest की issues है, इसके बाद दिया गया है, फिर मैंने आपके वीडिय आपके घर में, अगर कोई होगा, आपके 32 सिंज का 24 सिंज का जो भी है, वहाँ पर जाके आप resolution को, एक विजन का तो configuration जाके resolution को आप कम कर लिजिए, resolution को कम करने के बाद आपने monitor बगरम देखिए, कोई दिक्कत आपको नहीं होगे, लिकिन अगर यह बड़ी resolution में पहले हैं, जो की night में, अगर shop बंद हो, तो कोई आए, तो हमें call प्राप्ता है, इसे कई camera है, हेजवीच के सारे camera है, आपके और भी brand के जो wifi camera आ रहे हैं, खास कर डववा के IMOU, इन सभी में यह सारी function है, कि वो रात में जो है, आप अगर time set कर लें, तो उतने से उतने के बीच का notification आपके app में भी बेज देती है, तो यह सारी चीजें तो हो ही रही है, आप analog में भी IP में भी यह चीजें यूज़ कर सकते हैं, वहाँ परिवागर motion detection on कर लें, तो आपके app में, आपके HIC Connect app में भी आपको वो notification देखने को मिलती है, सामने वाले की image भी देखने को मिलती है, त customers को service या repairing parts वागरे में issues आएंगी, क्या प्रमा HIC Vision को take over कर लेगी, या फिर customer को CP plus है डवा के पीछे जानी चाहिए, ये एक उपज है मैं आपको clear कर देता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, प्रमा पहले भी थी, और प्रमा इंडिया में HIC Vision का काम करती थी, ठीक है, पुरे world wise HIC Vision का काम होता है, इंडिया में प्रमा को license मिला हुगा HIC Vision का काम करने का, बट अब क्या है कि ये जो इंडिया चाहिने वाली जो कहाने होगी, अब ये प्रमा के नाम से धीरे धीरे अपने brand का बस name change कर रही है, और इंडिया में plant बैठा है, तो वो इंडिया के हिसाब से वो एक Made in India वाले concept को लेकर चल रही है, यहां HIC Vision बंद नहीं हो रहा, HIC Vision बहुत बड़ी company है, और इंडिया में प्रमा के नाम से काम करेगी, ठीक है, पहली बात सर्विस आपको प्रमा से मिलेगा, कोई issues नहीं आएंगे, दूसरी बात यह है कि HIC Vision के जितने product है, अगर सभी को प्र साने से बंद होने नहीं वाले इंडिया में, और यह जो यह चीजें market में फैलाए गई हैं, आपको पता ही है, कि जो लोग फैलाते हैं किस तरह की चीजें को उनमें कितनी एब हैं, उनको अपने आप अपने अंदर देखनी चाहिए, बाकी चीजें मैं आप पर छोड़ता ह चैनलों को सब्सक्राब जरो करते हैं, वीडियो को लाइप जरो करते हैं, दोस्तों धनबाद